इस वक्त सब्से बड़ी खबर ये आ रही है कि दिपिका पड़कोन को समन करने वाली है NCV येस, well hello guys, welcome to movie जड़ा, मैं हूँ जोती नहाथ, बता दो आपको कि इससे पहले मैंने आपको बताया ज़रूर था लेकिन उस वक्त शौरटी नहीं थी, लेकिन अब मैं आपको शौरटी दे सकती हूँ, कि दिपिका पड़कोन को भी आप समन भीजा जा चुका है इससे पहले, करिश्मा प्रकाष जो कि दिपिका पड़कोन की मैनेजर है, उनकी चाट्स मेनी थी जाया शाह के साथ, जाया शाह कौन है, जाया शाह है, जाया शाह है, चार बुंदवानी व्यक्ती जिनोंने रिया चकर भाय कुछा था कि पोर ड्रॉप्स डाल दो, पानी मे उनकी चाट में काई बड़े-बड़े नाम और भी रिवील हुए है, दी रिवील हुआ है, ये नियु मुझे हैश चाहिए और साथ्वा साथ दिपकाई भी केते है कि पिछली बार वाला माल अच्छा नहीं था मैं थबी हुँ मैं आ रही हुँ ए थोड़ा ब्रेक चाहते हूँ और मुझे पिछली बाहर जो माल भीजा था वो उतना strong नहीं था, hard-eating नहीं था, अभी मुझे वीड नहीं चाहिए, मुझे hash चाहिए, buds भी चाहिए, इस तरह के तमाम बाते तो अब इन सब chats के बाद तो देख विया बनता है आपका आना and as I said, repeat after me that drugs are consequences of depression. So, यह एक चीज है, अब देखना है होगा कि दिपका सामे से क्या response देख है, लेकिन आप लोग comment section नहीं जरू कता ही कि क्या आपकी नजर में सही है, मेरी नजर में तो वही आप लॉन सही है, because drugs को कितना ही common बना दो है, लेकिन आप यह नहीं भूल सकते, कि it is illegal, चोरियां तो देश में बहुत होती है, लेकिन इसका मतब यह तो नहीं है, कि यह legal है, right? तो चोरियां बहुत लोग करते हैं, कुछ पकड़े जाते हैं, कुछ नहीं पकड़े जाते हैं, लेकिन जब पकड़े जाएंगे, तो फिर यही ठाल होगा, this is Jodhinahar signing off.